अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करेंगे Dipole Moment और covalentbonding और नॉन covalentbonding, उनकी टाइप्स डिस्कस करेंगे। हम पढ़े हैं FSc Chemistry Federal Board 2024, तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो Dipole Moment क्या होता है? सबसे पहले अगर बात की जाए बेटा Dipole Moment की, तो आपने याद रखना है कि Dipole Moment, Dipole Moment मतलब कि पोलैरिटी से आया है वर्ड, ठीक है। कोई भी आपके पास कोवलेंट मॉलिक्यूल है, कोई भी आपके पास कोवलेंट मॉलिक्यूल है तो आप उसके अंदर पोलर करैक्टर देखते हैं, ठीक है, कि कितने परसेंट या कितने वैल्यूज़ या कितने फैक्टर्स इसके covalentcharacter या पोलर करेक्टर रख रहे हैं। तो ये एक हमारे पास स्केल होता है, आप कह सकते हैं, आ, जिस स्केल की हेल्प से हम पोलैरिटी और नॉन पोलैरिटी अपने कोवलेंट मॉलिक्यूल के अंदर फाइंड करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं Dipole Moment. तो Dipole Moment एक्चुअली होता क्या है, आपके सामने आपको नज़र आ रहा होगा। Dipole Moment क्यों को हम म्यू के साथ रिप्रेजेंट करते हैं और ये इक्वल होता है क्यू, मतलब charge of an atom multiplied with the distance between these two charges. Example देता हूँ कि आपके पास एक मॉलिक्यूल है लाइक एच सी एल, ठीक है। अब आपको पता है कि दोनों के ऊपर जब दो कोई भी न्यूट्रल एटम है, कोई भी न्यूट्रल मॉलिक्यूल है और कोवलेंट है, तो उसके ऊपर जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही नेगेटिव होता है, ठीक है ना। तो आप चाहे इस साइड का चार्ज ले लें या इस साइड का चार्ज ले लें, आपने साइन तो लेना नहीं है, आपने सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड लेना है कि उसकी वैल्यू कितनी है, मल्टीप्लाइड विद अब उनके बीच में जो डिस्टेंस है, अब इनके बीच में जो bond length है, उसे अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारे पास Dipole Moment आ जाएगा। और अगर Dipole Moment की वैल्यू ज़्यादा है, इट मीन्स आपका जो मॉलिक्यूल है उसके अंदर पोलैरिटी ज़्यादा है। और अगर Dipole Moment की वैल्यू ज़ीरो आ रही है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो मॉलिक्यूल है वो नॉन पोलर है। अब यहाँ पे Dipole Moment का आई होप आपको समझ आ गया होगा, डेफिनेशन मैंने लिखी हुई है, आप इसको भी देख सकते हैं। Dipole Moment क्या होता है, वैसे तो मैं ये कहता हूँ कि degree of measuring polarity in a compound, ये नीचे मैंने जो है वो ब्लू कलर में भी मेंशन किया हुआ है कि आपके पास किसी भी कंपाउंड के अंदर जो पोलैरिटी को मेजर करने की डिग्री है ना, उसको हम Dipole Moment बोलते हैं। अभी होता क्या है, डेफिनेशन ऊपर मेंशन है, the product of magnitude of positive और नेगेटिव चार्ज, कोई भी एक चार्ज हो सकता है, और किस चीज़ के साथ है, डिस्टेंस बिटवीन देम। और ये मैंने एग्जांपल आपको दी है, एच सी एल है, इसके ऊपर जो चार्ज है और इसके ऊपर जो चार्ज है उसका मैग्नीट्यूड ले लेना है। फॉर एग्जांपल 1.6 into ten raise to power minus nineteen coulomb है, ठीक है। और ये इनके बीच में जो डिस्टेंस है उससे मल्टीप्लाई करेंगे चार्ज को, तो आपके पास जो है वो आ जाएगा Dipole Moment. अब कुछ बच्चे यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, वो मिस्टेक मैं आप लोगों के साथ भी शेयर कर दूँ। मिस्टेक ये है, कुछ बच्चे दोनों के चार्जेस लेते हैं, ये भी चार्ज ये भी चार्ज, और इसको मल्टीप्लाई करते हैं। नहीं भैया, आपने एक वैल्यू लेनी है, चाहे ये ले लें चाहे ये ले लें, क्योंकि किसी भी न्यूट्रल मॉलिक्यूल के अंदर, कंपाउंड के अंदर जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना ही नेगेटिव होता है। तो आपने एक ही वैल्यू लेनी है और उसको साइन के साथ मेंशन नहीं करना। Dipole Moment जो है, अगर आप इसमें चार्ज लेते हैं तो आप यहाँ पे प्लस ही कंसिडर करेंगे।
अब इसका ऐसा यूनिट क्या है, Dipole Moment जो है इसका ऐसा यूनिट होता है, नॉर्मली हम इसको डीबे बोलते हैं, कुछ लोग डिबाई भी कहते हैं। तो ये इसका ऐसा यूनिट होता है। और वैसे जो हमारे पास इसका डायमेंशन वाला जो यूनिट है, चार्ज का यूनिट होता है कूलम और लेंथ का यूनिट होता है मीटर, तो कूलम मीटर आता है, ठीक है ना। जब आप चार्ज को कूलम में लेंगे और लेंथ को मीटर्स में लेंगे तो आपके पास जो वैल्यू आएगी वो कूलम मीटर में आएगी। अब वन डीबे जो है वो इतने कूलम मीटर के इक्वल होता है, मतलब debye is very small unit और कूलम मीटर ज़रा बड़ा यूनिट है, ठीक है ना। तो हम इसको कूलम मीटर में कैलकुलेट करते हैं डायरेक्टली और बाद में इसको डीबे में लेकर इसको फर्दर प्रोसीड करते हैं। तो यहाँ से आप इसको कन्वर्ट भी कर सकते हैं क्योंकि आपको ये वाला जो है वो वैल्यू पता चल गई है कि one debye is equal to three point three four into ten raise to power minus thirty coulomb metre. It is not centimetre, coulomb metre, C capital है और एम स्मॉल है, कूलम मीटर। उसके बाद यहाँ पे है electronegative difference, negativity difference of two atoms in a compound determines the dipole moment. ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि अब आपके पास एक मॉलिक्यूल है, उसके अंदर दो एटम्स हैं, तो उन दो एटम्स का जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस होगा उतनी ज़्यादा पोलैरिटी होगी। फॉर एग्जांपल एच एफ है, अब एच एफ जो मॉलिक्यूल है इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा है क्योंकि fluoride is more electronegative as compare to H C L. अब एच सी एल के अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस कम है, एच एफ के अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा है। तो जिसके अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा होगा वो ज़्यादा पोलर होगा, उसका Dipole Moment ज़्यादा होगा। तो एच एफ का जो Dipole Moment है वो एच एल, एच सी एल की निस्बत ज़्यादा होगा। तो ये हम यहाँ पे मैंने आपको ये पोलैरिटी वाइज बताया है। अब इसकी एग्जाम्पल भी नीचे मेंशन है। लेट्स करें, लेट्स सपोज करें आपके पास एच सी एल एक मॉलिक्यूल है और उस मॉलिक्यूल के अंदर एच जो है जिसका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है टू पॉइंट टू और उसके अंदर सी एल है जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है थ्री पॉइंट वन सिक्स। तो अगर आप इसको जो है वो माइनस करते हैं तो ऑलमोस्ट आपके पास इसका आंसर ज़ीरो पॉइंट नाइन एट या मैं यहाँ पे वन ही कंसिडर कर लेता हूँ, नियर इक्वल टू वन। तो ये आपके पास जो है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आता है। इसी तरह अगर मैं एच एफ का करता, एच एफ का, तो एच एफ का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा आता। कैसे ज़्यादा आता? क्योंकि यहाँ पे एच की है टू पॉइंट टू और फ्लोराइड की होती है फोर, तो आपके पास वन पॉइंट एट आएगा। तो जितना ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस ज़्यादा होगा उतनी ज़्यादा पोलैरिटी होगी, और जितनी ज़्यादा पोलैरिटी होगी उतना Dipole Moment ज़्यादा होगा। तो Dipole Moment हमें पोलैरिटी के बारे में बताता है किसी भी मॉलिक्यूल की। अब यहाँ पे ये चीज़ मैंने रिलेशन नीचे मेंशन भी कर दिया, if electronegative difference is high, ऊपर की तरफ जो रेड एरो है इसका मतलब high, the polarity will be greater. और अगर पोलैरिटी ग्रेटर है तो इसका मतलब आयनिक नेचर, उसके अंदर ioniccharacter मॉलिक्यूल के अंदर ज़्यादा होगा। और अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस कम है तो पोलैरिटी कम है, और जब पोलैरिटी कम है तो उसके अंदर ioniccharacter कम होगा और covalentcharacter ज़्यादा होगा। फिर आपको इसी एग्जाम्पल की तरफ लेके जाता हूँ। इस एच सी एल के अंदर मैं यहाँ पे अगर हाईलाइट कर देता हूँ तो एच सी एल मॉलिक्यूल के अंदर जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आता है वो आपके पास three point one six minus two point two near equal to one आता है, ठीक है। और अगर हम एच एफ की बात करते हैं तो उसके अंदर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस आता है वन पॉइंट एट।
अब मुझे बताएं एच एफ ज़्यादा पोलर हुआ या फिर एच सी एल? तो एच एफ ज़्यादा पोलर है। जब एच एफ ज़्यादा पोलर है तो हम कह सकते हैं इसके अंदर ioniccharacter ज़्यादा है, ठीक है। इसके एच एफ के अंदर ioniccharacter ज़्यादा है, एच सी एल के अंदर ioniccharacter कम है। अगर हम covalentcharacter के लिहाज से बात करें तो एच एफ के अंदर covalentcharacter कम है और एच सी एल के अंदर covalentcharacter ज़्यादा है। तो ये मैंने यहाँ पे एक पॉइंट आपको बताया। covalentcharacter की बात करने की ज़रूरत नहीं है, हम ioniccharacter की बात कर सकते हैं। अगर पोलैरिटी ज़्यादा है तो ioniccharacter ज़्यादा होगा, अगर पोलैरिटी कम है किसी कोवेलेंट कंपाउंड की तो ioniccharacter उसमें कम होगा। पर आगे मूव करते हैं। अभी हम क्या कर सकते हैं, हम ये फाइंड कर सकते हैं polar and non polar covalent bond. Suppose करें पोलर कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, बड़ा ईजी टॉपिक है ये भी। पोलर कोवेलेंट बॉन्ड की अगर बात करें तो ग्रेटर electronegativity डिफरेंस, अगर electronegativity का डिफरेंस ज़्यादा है तो आपके पास कंपाउंड जो है वो पोलर होगा। अब उस पोलर होने की वजह से क्या होगा कि आपका वो एटम जिसकी electronegativity ज़्यादा है उस पर पार्शियल नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, और वो एटम उस मॉलिक्यूल के अंदर जिसकी electronegativity कम है उसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। एग्जाम्पल देता हूँ, यहाँ पे आपके पास एच सी एल एक मॉलिक्यूल है, ठीक है, और इसमें आपको पता है कि क्लोरीन की electronegativity ज़्यादा होती है और हाइड्रोजन की कम होती है, तो ये पोलर कोवेलेंट बॉन्ड हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्लोरीन क्योंकि ज़्यादा electronegativity है इसकी, तो इसके ऊपर आ जाएगा पार्शियल नेगेटिव चार्ज, और एच जो है इलेक्ट्रो पॉजिटिव है इसके ऊपर आ जाएगा पार्शियल पॉजिटिव चार्ज। इसी तरह अगर आपके पास एच एफ की बात करें तो सेम वही केस है, इसकी फोर है, इसकी टू पॉइंट टू है, तो ये भी पोलर मॉलिक्यूल है, जिसकी electronegativity ज़्यादा है उसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव, और जिसकी electronegativity कम थी उसके ऊपर ऑपोजिट पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। और फुली पॉजिटिव और फुली नेगेटिव क्यों नहीं आ रहा, मैंने आपको बताया था फुली पॉजिटिव और फुली नेगेटिव जो है वो आयनिक कंपाउंड्स में होता है। कोवेलेंट कंपाउंड्स कभी भी फुली पॉजिटिव और fully negative charge in molecule show नहीं करते। उसके बाद अगर यहाँ पे भी देखा जाए तो एच टू ओ मॉलिक्यूल है जिसमें आपके पास तीन एटम्स हैं, तो ऑक्सीजन की electronegativity ज़्यादा होती है इसलिए इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव आ गया, और हाइड्रोजन की दोनों की आपस में इक्वल है लेकिन ऑक्सीजन से कम है, इस वजह से they will get partial positive charge. अब कुछ मॉलिक्यूल्स ऐसे होते हैं जो सिमेट्रिक होते हैं। सिमेट्रिक मतलब ये है कि उनके अंदर जो अरेंजमेंट है एटम्स की वो बड़ी सिमेट्रिक होती है। फॉर एग्जांपल एक अगर एटम इधर है, यहाँ पे सेंटर वाला एटम है तो दूसरा इधर होगा। अब ये जब इसकी electronegativity ज़्यादा तो अपनी तरफ खींचेगा, ये जो नीचे वाला ये अपनी तरफ खींचेगा, और ये एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल कर देंगे। तो पॉली सिमेट्रिक पॉलीटॉमिक मॉलिक्यूल जो होते हैं ये मोस्टली नॉन पोलर होते हैं। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रोनेगेटिव electronegativity का जो डिफरेंस आता है उसको कैंसिल आउट कर देते हैं, dipole moment कैंसिल कर देते हैं। nonpolarmolecules में जो सिमेट्रिक पॉलीटॉमिक शेप्स हो सकती हैं वो कौन कौन सी हो सकती हैं? आपके पास लीनियर शेप हो सकती है, ठीक है, लीनियर यहाँ पे मैंने बनाई हुई है बिल्कुल 180 के एंगल पे कि सेंट्रल एटम सेंटर में है और दो एटम साइडों पे है, ठीक है, ये भी नॉन पोलर होगा। और एक होती है ट्राई एंगुलर शेप। ट्राई एंगुलर शेप में क्या है कि सेंटर वाला एटम सेंटर में है और तीन एटम जो हैं वो आपके साइडों पे है और एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल आउट कर रहे हैं। ये इधर से इसको खींच रहा है तो ये इधर से खींच रहा है और ये इधर से, तो एक दूसरे का नेट इफेक्ट जो है वो जीरो हो जाएगा। तो ये भी नॉन पोलर हो जाएंगे क्योंकि dipole moment जब जीरो हो गया तो मॉलिक्यूल नॉन पोलर।
अब यहाँ पे देखें, ये है tetrahedral shape. Tetrahedral shape tripod की तरह होती है, तीन पाँव नीचे होते हैं और एक रॉड ऊपर की तरफ निकला होता है। ये भी नॉर्मली जो है, ये भी आप कह सकते हैं कि टेट्राहेड्रल जो molecules हैं ये भी नॉन पोलर होते हैं if all the surrounding atoms are या molecules are same, अगर वो सेम होंगे। अब ऐसा क्यों है कि जो पॉली एटॉमिक सिमेट्रिक molecules हैं वो नॉन पोलर क्यों होते हैं? तो यहाँ पे आंसर लिखा हुआ है because they show equal net effect that just cancel out each other. अभी ये मैं समझाता हूँ कैसे। यहाँ पे आप देखें, मैंने कार्बन डाइऑक्साइड का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, कार्बन सेंटर में है और ये 180 का एंगल है, मतलब ये लीनियर शेप है, ठीक है। अब ये वाला जो ऑक्सीजन है इसकी electronegativity ज़्यादा है, ये वाला ऑक्सीजन इसकी भी electronegativity और कार्बन पे पार्शियल पॉजिटिव आ जाएगा। अब ये जो है Dipole Moment की अगर डायरेक्शन देखी जाए तो जिस तरफ ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम होता है इसकी डायरेक्शन उधर को बनाते हैं, एरो उस तरफ ड्रॉ करते हैं। तो एक एरो इधर को ड्रॉ हो जाएगा और एक एरो इधर को ड्रॉ हो जाएगा। और इस साइड पे, अ, जो electronegativity का डिफरेंस आ रहा है वो 0.7 dBi आ रहा है, Dipole Moment इस साइड का भी 0.7 dBi आ रहा है। तो अब ये वाला बॉन्ड इस वाले बॉन्ड के ऑपोजिट है क्योंकि इसकी डायरेक्शन इधर को है, इसकी डायरेक्शन इधर को है, इसका Dipole Moment चाहे ये है, इसका Dipole Moment भी इक्वल है, तो ये एक दूसरे के इफेक्ट को, नेट इफेक्ट को, नेट Dipole Moment जीरो हो जाएगा। और वैसे तो आपका सी ओ बॉन्ड जो है ये पोलर था क्योंकि इसका Dipole Moment ज़ीरो नहीं था। इस साइड वाला भी सी ओ बॉन्ड पोलर था क्योंकि इसका भी नेट इफेक्ट जो है, आ, जो, आ, Dipole Moment था वो 0.7 था, ज़ीरो नहीं था। लेकिन जब इनका नेट इफेक्ट देखते हैं तो इसकी डायरेक्शन इधर को है 0.7 की और इसकी इधर को है, तो 0.7 माइनस 0.7 नेट आपके पास जो Dipole Moment आएगा वो ज़ीरो आएगा। तो ओवरऑल कार्बन डाइऑक्साइड जो है, ओवरऑल मॉलिक्यूल जो है नॉन पोलर है। लेकिन अगर कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर, कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर अगर हम कार्बन और ऑक्सीजन का बॉन्ड देखते हैं तो वो एक एक बॉन्ड पोलर है। अगर कोई शख्स पूछता है कि क्यों पोलर है तो आप बताएंगे कि कार्बन और ऑक्सीजन की electronegativity का डिफरेंस है, तो इसलिए उनका जो आपस में बॉन्ड होगा वो पोलर है। लेकिन मसला यहाँ पे ये हो रहा है कि इधर भी सी ओ बॉन्ड है और दूसरा इधर भी सी ओ बॉन्ड है, तो दोनों की डायरेक्शन ऑपोजिट है, that will cancel the effect of each other. तो अगर कार्बन डाइऑक्साइड बात की जाए तो carbon dioxide is non polar molecule, लेकिन कार्बन डाइऑक्साइड के अंदर जो बॉन्ड्स हैं these are polar bonds because they have 0.7 dBi Dipole Moment. अब यहाँ पे एक सेल्फ असेसमेंट है, वो अभी मैंने बुक से जो है वो यहाँ पे पिक उठा के डाली है। तो कॉन्सेप्ट असेसमेंट एक्सरसाइज 3.1, इसमें क्या मेंशनड है, क्वेश्चन ये है are the following molecule, uh, molecules polar और नॉन पोलर। क्या आपने इनमें से जो नीचे molecules दिए होंगे वो बताना है कि पोलर है या नॉन पोलर है। और molecules कौन कौन से हैं, क-, क्लोरीन है सी एल टू, ठीक है, उसके बाद एच एफ है, उसके बाद वी शेप्ड सल्फर डाइक्लोराइड है, वी शेप्ड मतलब इस तरह से है ये, और यहाँ पे इसके पास दो लोन पेयर होंगे। उसके बाद है tetrahedral molecule C I three C L, तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से होगा। इस तरफ आप लगा दें, अ, यहाँ पे सी एल लगा दें और इस साइड पे तीन नीचे एच लगा दें, तो ये टेट्राहेड्रल है।
अब हमने बताना है कि कौन सा पोलर है कौन सा नॉन पोलर है, ठीक है। मॉलिक्यूल बताना है, बॉन्ड नहीं बताना। तो ये तो भाई दोनों एक जैसे ही आपके पास हैं। अगर इसका मॉलिक्यूल ड्रॉ करें तो इस तरह से होगा, तो इसका तो Dipole Moment ज़ीरो आ रहा है ना, ठीक है ना, क्योंकि electronegativity का डिफरेंस ज़ीरो है। जब electronegativity का डिफरेंस ज़ीरो है तो डेफिनेटली Dipole Moment ज़ीरो आएगा। इस तरह एच एफ की अगर बात की जाए तो ये पोलर मॉलिक्यूल है, क्यों? क्योंकि एफ की electronegativity 4 है और इसकी 2.2 है, तो इनमें जो, अ, बॉन्ड बनेगा वो पोलर होगा क्योंकि electronegativity का डिफरेंस है और इसका Dipole Moment कोई ना कोई वैल्यू कंसिडर कर सकता होगा। इस तरह अगर एस सी एल टू का आता है, अगर ये लीनियर होता है इस तरह से, ठीक है, फिर तो ये नॉन पोलर होता, लेकिन अब ये लीनियर नहीं है, इसका इफेक्ट इधर को है और इसका इफेक्ट इधर को है और ये नेट इफेक्ट जीरो नहीं हो रहा, इसका Dipole Moment कुछ ना कुछ होगा, is not equal to zero, that's why it is also polar molecule, ठीक है ना, ये बात याद रखनी। अब यहाँ पे अगर तो ये होता ना सी एच फोर, तो सी एच फोर का स्ट्रक्चर भी टेट्राहेड्रल होता है, सारे के सारे एच एक जैसे एटम्स होते हैं, तो एक दूसरे का नेट इफेक्ट कैंसिल करते हैं, तो ये इसका Dipole Moment ज़ीरो के इक्वल होता। लेकिन यहाँ पे एक सी एल है, ठीक है, तो सी एल होने की वजह से आपके पास एच जो है इसकी electronegativity कम होती है और कार्बन की ज़्यादा होती है, तो Dipole Moment इस साइड को होगा। और इस तरह कार्बन और क्लोराइन की देखी जाए तो इसकी electronegativity ज़्यादा होती है, तो एक ही तरफ डायरेक्शन है, एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसिल नहीं किया जा रहा। सॉरी, तो एक दूसरे के इफेक्ट को जब कैंसिल नहीं किया जा रहा तो इसका भी जो Dipole Moment है वो भी ज़ीरो के इक्वल नहीं है। तो आपके पास ये वाला मॉलिक्यूल भी पोलर है, आपके पास ये वाला मॉलिक्यूल भी पोलर है और ये वाला मॉलिक्यूल भी पोलर है, लेकिन आपका जो ये वाला है ये वाला नॉन पोलर है। इस तरह अगर आप सी बी आर फोर की बात करें तो सी बी आर फोर आप मुझे बताएं क्या होगा, पोलर होगा नॉन पोलर होगा। इसमें सारे के सारे एटम्स एक जैसे हैं और सिमेट्रिक हैं, तो इस वजह से इसका जो नेट इफेक्ट है वो Dipole Moment will be equal to zero, it will be non polar, ठीक है। ये बड़ी ईजी सी असेसमेंट है। उसके बाद Dipole Moment का टॉपिक यही था कि कैस, किस तरह हम बता सकते हैं कि कोई, अ, Dipole Moment की हेल्प से, electronegativity के डिफरेंस की हेल्प से कि कौन सा कोवेलेंट मॉलिक्यूल जो है वो पोलर है और कौन सा कोवेलेंट मॉलिक्यूल जो है वो नॉन पोलर है। तो ये बड़ी आसानी के साथ हमने डिस्कस कर लिया। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आगे वाला टॉपिक है 3.4 Bond Energy, ठीक है ना। इसको बॉन्ड इंथैल्पी भी कहा जाता है। Bond Energy कि किसी भी बॉन्ड को बनाने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है उसको Bond Energy कहते हैं, और किसी भी बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए जो एनर्जी चाहिए होती है उसको भी हम Bond Energy कहते हैं। मतलब these values are equal but in opposite signs, क्योंकि बॉन्ड जब बनता है तो एनर्जी रिलीज होती है और जब बॉन्ड टूटता है तो उतनी ही एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है कि बॉन्ड इंथैल्पी जो है आ, ये हीट के मानों में ज़रा आ जाता है। Energy is a bigger term, तो एनर्जी के डिफरेंट टाइप्स हैं, heat energy, sound energy, electrical energy. तो अगर हम बॉन्ड इंथैल्पी कहते हैं तो ये स्पेसिफिकली हीट एनर्जी की बात हो रही है, बॉन्ड हीट, ठीक है ना। तो मोस्टली बॉन्ड इंथैल्पी का ही वर्ड यूज़ करते हैं। This is amount of energy that is required to break one mole of a bond from a one mole of a substance. For example आपने एच सी एल लिया है, ठीक है, ये आपके सामने है, और एच सी एल के अंदर यहाँ पे एक बॉन्ड है एच और सी एल के बीच में।
तो अब आपने वन मोल एच सी एल ले लिए हैं तो वन मोल एच सी एल के अंदर वन मोल ही कोवेलेंट बॉन्ड्स होंगे और आपने इन बॉन्ड्स को ब्रेक करने के लिए डेफिनेटली एनर्जी लगाएंगे, तो वो अमाउंट ऑफ एनर्जी जो किसी भी बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए चाहिए होती है, ठीक है, तो that amount of energy is called bond energy और बॉन्ड इंथैल्पी। बहुत ईजी है, मुश्किल नहीं है। बॉन्ड बनाने के लिए भी उतनी अमाउंट चाहिए होती है और बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए भी उतनी ही अमाउंट चाहिए होती है। अब यहाँ पे मैंने डेफिनेशन भी नीचे मेंशन कर दी है, the energy required to break a bond of same type in one mole of a substance. एक ही तरह के बॉन्ड्स को किसी भी वन मोल सब्सटेंस में ब्रेक करने के लिए जो अमाउंट ऑफ एनर्जी लगती है, that amount of energy is called bond energy और बॉन्ड इंथैल्पी। इसका यूनिट क्या होता है, क्योंकि एनर्जी है तो इसका यूनिट जाउल होगा, और क्योंकि एनर्जी काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में रिलीज होती है तो हम प्रीफिक्स किलो यूज़ कर लेते हैं, किलो जाउल। और क्योंकि हम यहाँ पे वन मोल सब्सटेंस की एनर्जी फाइंड कर रहे होते हैं इसलिए हम इसको कहते हैं kilo joule per mole. Otherwise energy का यूनिट आपको पता है जाउल ही होता है। अब फैक्टर्स कौन कौन से हैं जो Bond Energy पे डिपेंड करते हैं, जिस पे Bond Energy डिपेंड करती है? सबसे पहले electronegativity डिफरेंस। तो भाई सीधी सी बात है, अगर आपका electronegativity डिफरेंस जो है वो ज़्यादा है तो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा ना। आप एक बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, एक बहुत ज़्यादा नेगेटिव है तो बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा, और जब स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होगा तो बॉन्ड उसको तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी। तो bond energy is directly proportional to the electronegativity difference. I hope आप समझ गए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर नहीं समझे तो एग्जाम्पल भी दे देता हूँ। एच एफ जो है आ, इसमें electronegativity का डिफरेंस ज़्यादा है, एच सी एल इसमें थोड़ा सा electronegativity का डिफरेंस कम है, बॉन्ड लंबा होता जाएगा, एच बी आर और कम, बॉन्ड और लंबा होता जाएगा, और एच आई बॉन्ड और लंबा होता जाएगा, ठीक है। तो जितना ज़्यादा electronegativity का डिफरेंस ज़्यादा होगा उतना बॉन्ड शॉर्टर होगा और मजबूत होगा। तो electronegativity डिफरेंस ज़्यादा होगा तो बॉन्ड ज़्यादा पोलर होगा, ज़्यादा मजबूत होगा, उसको ब्रेक करने के लिए ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी। इस वजह से bond electronegativity difference is directly proportional to the bond energy. और इसके बाद यहाँ पे नीचे एक टेबल भी दिया गया हुआ है electronegativity के हवाले से। यहाँ पे देखें आप, एच एफ जो है इसमें एनर्जी electronegativity का जो डिफरेंस है वो वन पॉइंट एट है, एच सी एल है इसमें ज़ीरो पॉइंट नाइन है, एच बी आर है इसमें electronegativity का डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट सेवन है, और एच आई में electronegativity का डिफरेंस ज़ीरो पॉइंट फोर है। तो जी जिसमें electronegativity का डिफरेंस ज़्यादा है उसकी एनर्जी देखें ज़्यादा है, ठीक है ना, क्योंकि बॉन्ड मजबूत है ना, बॉन्ड मजबूत होगा तो डेफिनेटली जो है उसको ब्रेक करने के लिए ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी चाहिए होगी। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे एक छोटा सा ग्राफ भी बना हुआ है, आप यहाँ पे एनर्जीज भी गिवन है, इसको टेबल की फॉर्म में बनाया हुआ है, ग्राफ की फॉर्म में। Electronegativity difference is directly proportional to the polarity. जितना ज़्यादा electronegativity का डिफरेंस होगा उतना बॉन्ड ज़्यादा पोलर होगा ना, और ज़्यादा पोलर होगा तो ज़्यादा टाइटली पैक्ड होगा, और ज़्यादा टाइटली पैक्ड होगा बॉन्ड लेंथ छोटी होगी, बॉन्ड लेंथ छोटी होगी तो उसको ब्रेक करने के लिए उतनी ज़्यादा एनर्जी ज़्यादा लगेगी। तो एच एफ का बॉन्ड सबसे छोटा है और मजबूत है, ज़्यादा एनर्जी। उसके बाद एच सी एल का है, उसके बाद आपके पास एच बी आर का है, उसके बाद एच आई का है। तो आप एनर्जी का डिफरेंस देख सकते हैं किलो जाउल पर मोल्स के हिसाब से। तो सबसे वीक बॉन्ड कौन सा हुआ, एच आई का।
अगर हम bond length की बात करते हैं तो bond length क्या होती है? आ, कोई भी आपके पास मॉलिक्यूल है तो उसका एक एटम और दूसरे एटम के जो न्यूक्लियर के बीच में डिफरेंस है, डिस्टेंस है, उसको हम बोलते हैं bond length. फॉर एग्जांपल आपके पास एक ओ, एक ओ है ये और एक ओ है ये, और इन्होंने आपस में बॉन्ड बनाया हुआ है, तो इनके न्यूक्लियाई का जो आपस में डिस्टेंस होगा that will be called bond length. और bond length को या तो हम एंगस्ट्रॉम में जो मेजर करते हैं या पिकोमीटर में। और एंगस्ट्रॉम जो होता है ये एक मीटर का ही एक यूनिट है, इसके साथ हम मीटर नहीं लगाते, एंगस्ट्रॉम मीटर नहीं लिखते, क्योंकि एंगस्ट्रॉम का मतलब ही ये है ten raise to power minus ten metres. Pico क्योंकि प्रीफिक्स है, पिको का मतलब होता है ten raise to power minus twelve और साथ मीटर लगाना पड़ता है ताकि हम बताएं कि लेंथ की बात हो रही है। तो ये दो यूनिट्स हैं जो bond length के हवाले से लिए जाते हैं। अब यहाँ पे देखें एच सी एल जो है इसकी लेंथ जो है एच एफ से ज़्यादा होती है। मैं यहाँ पे आपको दोबारा एक बार थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ। एच एफ की लेंथ शॉर्टर है, एच सी एल की थोड़ी सी ज़्यादा है, एच बी आर की और भी ज़्यादा है और एच आई की सबसे ज़्यादा है। क्यों? क्योंकि इसमें electronegativity का डिफरेंस जो है वो सबसे ज़्यादा है। जितना ज़्यादा electronegativity का डिफरेंस होगा उतना बॉन्ड छोटा होगा और पोलर होगा। ज़ाहिर है electronegativity का डिफरेंस मतलब ये है कि ज़्यादा पॉजिटिव चार्ज ज़्यादा नेगेटिव चार्ज, डिफरेंस ज़्यादा ही आएगा, ठीक है ना, तो वो ज़्यादा टाइटली पैक हो जाए। तो bond length ज़्यादा होगी तो क्लियर है, bond length ज़्यादा है तो इसका मतलब ये है एटम्स दूर दूर हैं, और एटम्स दूर दूर तभी होंगे जब उनका electronegativity का डिफरेंस जो है वो कम होगा। क्योंकि कम होगा तो वो थोड़े से दूर दूर हो जाएंगे, क्योंकि एक जैसे ही ऑलमोस्ट, तो वो दूर दूर हो जाएंगे, लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, और जब दूर दूर होंगे तो उसको ब्रेक करना ज़्यादा ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो bond length is directly proportional to the size of atom. अगर एटम का साइज़ बड़ा है ना, फॉर एग्जांपल एग्जांपल देता हूँ आपको, मैं एच टू की अगर बात करता हूँ, यहाँ पे शायद मैंने, हाँ ये नीचे एग्जांपल दी भी हुई है मैंने। अगर मैं एच टू मॉलिक्यूल की बात करता हूँ तो इसकी एनर्जी चेक करें फोर थर्टी सिक्स है। क्यों? क्योंकि जो हमारे पास एच का साइज़ है वो बहुत छोटा है, bond length बहुत छोटी है, ठीक है, और छोटे बॉन्ड को ब्रेक करना मुश्किल होता है। और अगर मैं एच के साथ बी आर ले लूँ तो बी आर, एच का तो साइज़ वही रहेगा, लेकिन बी आर का साइज़ बड़ा है तो bond length ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, तो bond length ज़्यादा होगी, उसको ब्रेक करना ईजी होता है। तो देखें एच बी आर जो है इसको मैं ईजिली ब्रेक कर सकता हूँ with less amount of bond energy, और एच टू को ब्रेक करने के लिए ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी लग रही है क्योंकि एच एच का साइज़ छोटा है, वो ज़्यादा टाइटली पैक्ड है, उसको ब्रेक करना मुश्किल है। लेकिन जो आपके पास एच बी आर है, अब एच तो उतना ही है, एच बी आर बड़ा है तो bond length ज़्यादा हो जाएगी, तो उसको ब्रेक करना ईजी हो जाएगा, कम अमाउंट ऑफ एनर्जी लगेगी। I hope आपको अंडरस्टैंड हो गया। उसके बाद यहाँ पे नीचे टेबल भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप देखें एफ एफ, ठीक है ना, तो एफ एफ का जो केस है वो थोड़ा सा एक्सेप्शनल है। बात यहाँ से स्टार्ट होती है जब हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो आपको पता है bond length इंक्रीज करती है, ठीक है ना। तो एफ एफ अक्सर लोग पूछते हैं सर एफ एफ के लिहाज से अगर बात की जाए तो एफ एफ का बॉन्ड सबसे शॉर्ट होता है, जब एफ एफ का बॉन्ड सबसे शॉर्ट होता है तो इसकी एनर्जी ज़्यादा होनी चाहिए। तो भाई इसकी एनर्जी इसलिए ज़्यादा नहीं होती कि एफ, इसका एक्सेप्शनल केस आया है, प्रीवियस बुक में एक्सप्लेन भी था कि जो हमारे पास फ्लोरीन है उसमें जो है वो electronegativity ज़्यादा होती है और क्लोज होने की वजह से उसमें जो इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन है वो ज़्यादा होती है। जब इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन ज़्यादा है तो बॉन्ड इतना स्टेबल नहीं होता और बॉन्ड आसानी से टूट जाता है।
तो इस वजह से लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी। तो फ्लोरीन वाला जो पोर्शन है ये एक्सेप्शनल है, ये इस ऑर्डर को फॉलो नहीं करता कि टॉप टू बॉटम जाते हुए Bond Energy जो है वो डिक्रीज़ करती है क्योंकि bond length बढ़ती है। क्योंकि आपको पता है ना कि सबसे छोटा तो बॉन्ड एफ का एफ का है, उसके बाद फिर सी एल सी एल का है, फिर बी आर बी आर का है, और फिर उससे बड़ा आ जाएगा आई आई का है। तो होना तो ये चाहिए सबसे ज़्यादा Bond Energy एफ एफ की होनी चाहिए थी क्योंकि सबसे छोटा बॉन्ड है। लेकिन यहाँ पे एक दूसरा फैक्टर आ जाता है, उस फैक्टर को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है कि साइज़ छोटा होने की वजह से फ्लोरीन के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होती है, और वो जो इलेक्ट्रॉन जो हैं वो इतने स्टेबल नहीं होते क्योंकि एक दूसरे को रिपेल कर रहे होते हैं कंपैक्ट साइज़ होने की वजह से, जिसकी वजह से बॉन्ड इतना स्टेबल नहीं होता, वो लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी से ही टूट जाता है। इस वजह से हम फ्लोरीन को इस ऑर्डर में नहीं लेके आते। बाकी ऑर्डर वही है, जितना लंबा बॉन्ड होगा उतना उसको तोड़ना ईजी होगा। तो आप देख भी सकते हैं आयोडीन को ब्रेक करने के लिए सिर्फ फाइव वन फिफ्टी वन है, ब्रोमीन थोड़ा सा छोटा बॉन्ड है उसको ब्रेक करने के लिए ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी, तो क्लोरीन को ब्रेक करने के लिए और भी ज़्यादा अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है वो लगेगी। तो इस वजह से आपके सामने ये चीज़ आ गई है। और उसके बाद नीचे ये एक टेबल सा भी दिया हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं कि सी एल टू जो है उसकी bond length जो है वो कम है, ठीक है, बी आर की bond length ज़्यादा है, ये bond length इस साइड पे मैंने ली हुई है। तो फॉर एग्जांपल इसकी bond length मैं यहाँ पे टू कर लेता हूँ, इसकी bond length यहाँ पे बनती है, ये इसकी फोर कर लेता हूँ, रैंडम ले रहा हूँ, ठीक है, और इसकी सिक्स कर लेता हूँ। तो bond length ज़्यादा है, आयोडीन की bond length ज़्यादा है, स्ट्रेट ग्राफ आ रहा है। तो हम फ्लोरीन के केस को एक्सेप्शन यहाँ पे निकाल के, ठीक है, यहाँ पे इसको निकाल के अगर हम यहाँ से देखें तो देखें जैसे जैसे bond length लंबी हो रही है, आयोडीन की लंबी है, उसकी Bond Energy कम है। तो ये ये वाला जो ग्राफ है ये Bond Energy का है, ये वाला जो ग्राफ है ये bond length का है, ठीक है, इसको आपने अंडरस्टैंड कर लेना। और उसके बाद ये छोटी सी एक बात है, atomic size का क्या फैक्टर है भाई, atomic size ज़्यादा होगा तो Bond Energy कम होगी। क्यों? atomic size ज़्यादा होगा तो bond length ज़्यादा होगी ना, लंबी चीज़ आसानी से टूट जाती है। एक बंदा जो है वो इतनी सी छड़ी लेके आया है, इतनी सी, उसकी विड्थ इतनी है, उसकी थिकनेस इतनी है, लेकिन छड़ी इतनी सी है, और इसको मैं कहता हूँ तोड़ो तो तोड़ना मुश्किल है। एक बंदा उतनी ही थिकनेस की लंबी छड़ी लेके आया तो उसको आसानी से तोड़ा जा सकता है, ठीक है ना। तो अगर atomic size ज़्यादा है तो bond length ज़्यादा होगी, और जब bond length ज़्यादा होगी तो हम आसानी से उसको लेस अमाउंट ऑफ एनर्जी से ब्रेक कर सकते हैं। तो ये एक छोटा सा टॉपिक था Bond Energy के, Dipole Moment के ऊपर, Bond Energy के ऊपर, उसके फैक्टर्स के ऊपर। आई होप आपको अंडरस्टैंड हो गया होगा। थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़।